हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Harshdhawan, आपका careerguru export experts global की तरफ से। दोस्तों, अगर आप import export business करना चाहते हो और आपको कोई प्रोडक्ट नहीं मिल रहा, खास तौर से आपको ये लग रहा है कि यार अगर मैं export करूंगा तो कंपटीशन फेस करना पड़ेगा, और मैं अगर प्रोडक्ट का सेलेक्ट करता हूं तो क्या मुझे सिर्फ 5-10% मार्जिन में काम करना पड़ेगा या उससे कम, या कितना मार्जिन होगा export में। दोस्तों, हमारी एक सीरीज चल रही है प्रोडक्ट को लेके, हमने एक Playlist भी बनाई हुई है product selection for import export business, जिसमें आपको हम बताने जा रहे हैं कम से कम 100% मार्जिन वाले प्रोडक्ट, यानी अगर इन प्रोडक्ट्स को अगर आप export करेंगे तो 100% मार्जिन मिलेगा। दूसरी चीज ये कि वो प्रोडक्ट है जिसकी इंडिया में मोनोपोली है, यानी कोई और देश उन्हें बनाता ही नहीं है। तो अब आप खुद सोचिए, अगर मैंने इंडिया से ये प्रोडक्ट उठाए और दूसरे देशों में export किए तो पैसा भी मिलेगा, कंपटीशन भी नहीं होगा, डिमांड भी आएगी, बायर भी आसानी से मिल जाएगा। ऐसा ही एक प्रोडक्ट आज इस वीडियो में मैं आपके सामने लेके आया हूं। दोस्तों, अगर आपने हमारा एक वीडियो देखा है ब्लैक राइस का, जिन्होंने नहीं देखा तो मेरी रिक्वेस्ट है उस वीडियो को जाके जरूर देखें। ब्लैक राइस एक ऐसा प्रोडक्ट है जो इंडिया में ही फिलहाल अभी प्रोड्यूस हो रहा है, लेकिन यहां मैं ब्लैक राइस की बात नहीं कर रहा, यहां मैं ब्लैक राइस से बने हुए अदर प्रोडक्ट्स की बात कर रहा हूं। अब वो प्रोडक्ट्स क्या है दोस्तों, आसाम के लोगों ने तहलका मचा दिया है इन प्रोडक्ट्स को लेके। अब उन्होंने ऐसा प्रोडक्ट तैयार किया है ब्लैक राइस से कि वर्ल्ड वाइड आप इसे export कर सकते हैं और कंपटीशन 0% है, यानी सिर्फ फिलहाल हम ही, आसाम ही इस प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर रहा है और export कर रहा है। अब ये प्रोडक्ट क्या है? ब्लैक राइस से बने हुए प्रोडक्ट। दोस्तों, आपको जान के ताज्जुब होगा, आपने Chocolates तो खाई होंगी, ठीक है, वाइट खाई होगी, ब्लैक खाई होगी, लेकिन कभी ब्लैक राइस से बनी हुई चॉकलेट खाई है? चलिए आज आपको ये चॉकलेट दिखाता हूं। दोस्तों, मेरे हाथ में ये जो चॉकलेट है ये ब्लैक राइस से बनी हुई है। तो खुद सोचिए, हेल्दी की हेल्दी है, और सबसे बड़ी बात मार्केट में प्रोडक्ट तो है ही नहीं है, ये प्रोडक्ट तो यहीं बन रहा है। तो अगर मैं ब्लैक राइस की चॉकलेट अपनी पैकेजिंग में मैं इंडिया में भी बेचूंगा तब भी मेरा माल तो बिकेगा, मैं ब्रांड भी बन जाऊंगा, और अगर मैं export भी करूंगा तब भी ये प्रोडक्ट बिकेगा ना।
सोच के देखिए। ऐसे ही ब्लैक राइस के और प्रोडक्ट बन रहे हैं। अब वो कौन कौन से हैं, आपके लिए स्पेशल हम इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेयर से ये प्रोडक्ट कलेक्ट करके लेके आए हैं ताकि आपको पता चले। इसीलिए मैं बार बार कहता हूं, अगर import export business सीखना है तो export experts global तो आना पड़ेगा। हमारी स्पेशल ट्रेनिंग होती है Product Selection पे और इसमें आपको ऐसे ही प्रोडक्ट बताए जाते हैं जिनमें मार्जिन्स बहुत अच्छे होंगे और कॉम्पिटिशन बिल्कुल भी नहीं होगा और कम से कम पैसे में आप शुरू कर सकते हैं। दूसरे प्रोडक्ट की बात करते हैं। देखिए दूसरा प्रोडक्ट है, ये है मफिन्स। ये भी ब्लैक राइस से है। खुद सोचिए, आप देख रहे हैं कितनी अच्छी फिनिशिंग है। तो ये है हमारे देश के लोग, ये है हमारे देश के बिजनेसमैन और ये है हमारे देश के क्रिएटर्स। अब तीसरे प्रोडक्ट की बात करते हैं। सेम इन्होंने ब्लैक राइस से केक डेवलप किया है। दोस्तों अगर खाने की बात करूं, टेस्ट की बात करूं तो बहुत ही माइनर सा फर्क दिखेगा आपको इनके टेस्ट में, लेकिन कस्टमर को अगर मैं ये ब्लैक राइस से बने हुए प्रोडक्ट बेचूंगा, चॉकलेट बेचूंगा, केक बेचूंगा, मफिन्स बेचूंगा, तो कस्टमर को तो फायदा ही फायदा है। आप पूछेंगे कस्टमर का फायदा क्यों है? भाई न्यूट्रिशनल वैल्यू ज्यादा है, मैदा खाने से तो अच्छा है। मैदा तो फिर भी शरीर को नुकसान करता है, इसकी तो ब्लैक राइस की तो न्यूट्रिशनल वैल्यू ही इतनी अच्छी है कि वो कस्टमर को फायदा ही फायदा देगा। आप इस प्रोडक्ट को बेचिए, हेल्दी प्रोडक्ट बना के बेचिए, बच्चा भी खाए, बूढ़ा भी खाए, जवान भी खाए, हर एज ग्रुप के लिए प्रोडक्ट है। तो बताइए फायदा का सौदा है या नहीं? दोस्तों अगर आप अपनी ब्रांडिंग करके भी ये प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं, अपना ब्रांड बनाना चाहते हैं, तो भी आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, export experts global में यही बेनिफिट आपको मिलता है। हम क्या करते हैं, स्टूडेंट को स्क्रैच से तैयार करते हैं, बिल्कुल ज़ीरो से कैसे अपना ब्रांड बनाना चाहिए, कैसे प्रोडक्ट का सिलेक्शन करना चाहिए। अब बात करते हैं ये प्रोडक्ट आपको मिलेगा कहाँ से। दोस्तों ये आसाम गुवाहाटी का प्रोडक्ट है जो गुवाहाटी में बन रहा है आसाम में। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरी डिटेल्स और कॉन्टैक्ट नंबर के साथ आपको पूरी इंफॉर्मेशन इसकी डाल दूंगा, तो वहां से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके आप डायरेक्टली उनसे कॉल करिए, अपने प्रोडक्ट को के बारे में बात करिए और इस प्रोडक्ट को वर्ल्ड वाइड फैलाइए। क्या सिर्फ चाइना ही आगे बढ़ना जानता है दोस्तों? आइए हम मिलकर export बढ़ाएं, export को आगे लेके जाएं और दुनिया की नंबर 1 कंट्री बने export में। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जो लोग इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। दोस्तों क्या आप नहीं चाहते हमारा देश आगे बढ़े? मैं तो चाहता हूं। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।